नमस्कार, मैं प्रियंग का स्थाना आप देख रहे हैं वीके न्यूस नागित्ता संशोधन कानून के खिलाफ देश भर में कई जगा हिंसक प्रदर्शन किये जा रहे हैं इसमें पुर्वोत्तर राजियों समेर बंगाल, दिल्ली और यूपी के कई शहर सामिर हैं कई जगा तो विरोध प्रदर्शन इतने उग्र हो गए कि पुलिस को भीड काबू करने के लिए लाठी चार्ज और आसू गैस का इस्तमाल करने के साथ साथ गिरफतारी भी करनी पड़ी इसी कड़ी में जामिया का हिंसक विरोध प्रदर्शन भी काफी सूर्खियों में चल रहा है जामिया चात्रों के खिलाब पुलिस कारवाई पर बॉलिवुड के दिगज सितारे भी इस मसले पर बेबाकी से अपनी राय रख रहे हैं लेकिन बॉलिवुड एक्टरस परिनिती चोपडा को जामिया प्रदर्शन का समर्थन करना और C.E.A. का विरोध करना भारी पड़ गया पतादे कि सरकार ने परिनिती के ट्वीट पर आक्शन लेते हुए उनसे पल्ला जाल दिया है आईए आपको सुनाते हैं कि परिनिती का वो ट्वीट जो की उनके गले की फांस बन गया है दरसल उन्होंने अपने ट्वीटर हैंडल से लिखा कि अगर आवाज उठाने पर ऐसा ही हाल हुआ तो C.E.A. भूल जाओ एक बिल पास करें और हम अपने देश को लोगतांत्रिक कहना बंद करें अपने मन की बात कहने पर निर्दोश लोगों को पीटा जा रहा है ये बरबरता है पर इने ती ने इस ट्वीट में नागरिक्ता संशोधन बिल का विरोध और प्रदर्शन कारियों का समर्धन किया तो वहीं उनके खिलाफ किये गए बल प्रियोग को बरबर बताया जिसके बाद हरियाना मुखे मंत्री मनोहलाल खटर ने उने बाहर का रास्ता दिखा दिया है पतादे कि हरियाना में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की ब्रैंड अमबेस्टर परणीती चोपडा के नागरिक्ता संशोधन बिल पर आय ट्वीट के बाद सरकार ने उनसे पल्ला जाल लिया है इस ट्वीट के बाद हरियाना में बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, अभियान के प्रोजेक्ट डारेक्टर योगेंद्र मलिक से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि आप बहुत पुरानी बात कर रहे हैं जहां तक मेरी जानकारी है और मैं इस विभाग को देख रहा हूँ, अब परिनिती चोपडा हमारी ब्राइंड अमबेस्टर नहीं रही हाला कि आपको बता दे कि हर्याना सरकार ने उन्हें ब्राइंड अमबेस्टर पत से क्यों हटाया, इसकी वज़ा सपश्ट नहीं की है लेकिन इस ट्विट के बाद उनको बाहर का रास्ता दिखाने से तो ऐसा ही लग रहा है कि परिनिती चोपडा ने उड़ता हुआ तीर अपनी तरफ मोल दिया है देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए बीके निउस, लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करें